हर बार गेहूँ की रोटी और दाल सब्जी तो हमेशा खाते होंगे, लेकिन वही गेहूँ की रोटी और दाल से कुछ नया बनाए तो कैसा रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही tasty और बहुत ही कम तेल में ये टेस्टी नाश्ता जो काफ़ी पसंद आएगा और बच्चों की ये फेवरेट हो जाएगी और आप चाहे तो इसे टिफ़िन में भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही यूनिक सी रेसिपी। तो सबसे पहले आपको लेने हैं चने दाल और चने दाल को अच्छी तरह से भिगो देना है, भिगो के अच्छी तरह से फुला देना है। लगभग तीन से चार घंटे में अच्छी तरह से चने दाल भीग जाएंगे और फूल जाएंगे। उसके बाद आपको लेने हैं मिक्सर के जार और अच्छी तरह से इसे डाल देना है। उसके बाद इसे और भी tasty बनाने के लिए मैंने यूज किया है इसमें हरी मिर्च, अगर अदरक है तो अदरक भी डाल सकते हैं आप। उसके बाद तीन से चार मैंने लहसुन की कलियां डाली है और हल्का सा पानी डाल के इसे दरदरा सा पीस लेना है। उसके बाद मैंने लिए हैं गेहूं के आटे। ये देखिए लगभग सौ ग्राम मेरे पास चने दाल थे तो गेहूँ के आटे लिए हैं, सौ ग्राम से थोड़े से कम होंगे, और एक पाव मैंने गेहूँ के आटे लिए हैं। उसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है, थोड़ा सा आपको डालना है काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और जो घर में मसाले हैं बस उसी को यूज करना है। ये फिर मैंने डाला थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा आपको डालना है हल्दी का पाउडर, ताकि अच्छा सा कलर आए और अच्छा सा टेस्ट भी आए। क्रश करके थोड़ा सा अजवाइन है तो ज़रूर डाल दे और थोड़ा सा आपको तेल डाल के अच्छी तरह से सबसे पहले इसे आटे में मिक्स कर लेना है, ताकि ये जो रेसिपी है बिल्कुल भी फीकी ना लगे और बिल्कुल ही चटपटा और स्पाइसी सा हमारा नाश्ता भरपेट तैयार हो सके। फिर आपको आटे को लगा लेना है, ज़्यादा गीला नहीं करना है, हिसाब से जितने रोटी बनाते हैं ना बस वही साइज़ में आपको कर लेने हैं। और ये देखिए आटे को मैंने बहुत ही अच्छी तरह से मसल मसल के तैयार कर लिया है। इसे आप क्या करना है, अच्छी तरह से गोला कर लेना है, तीन से चार गोले आप आराम से कर ले। और ये जो अच्छी तरह से मैंने चने दाल पीसे थे उसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है और धनिया पत्ती है तो धनिया पत्ती जरूर डाल दे, इससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। और ये बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है बच्चे को खिलाने का, या फिर बड़े को जब भी कुछ चटपटा और स्पाइसी खाने का मन हो या फिर चाइनीज खाने की ओर दौड़ पड़ते हैं तो वो छोड़ के आप इस रेसिपी को हमेशा बना के ट्राई कर सकते हैं। रोटी जैसे सेब बनाने के बाद अगर आपके पास कोई चटनी है या टोमेटो केचप है या कोई भी ऐसी चीज़ है चटनी वगैरह आप डाल सकते हैं, नहीं है तो उसके बिना भी बना सकते हैं। डायरेक्ट ये चने दाल को अच्छी तरह से चारों ओर आपको फैला देने हैं। ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से हो जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। इससे क्या हो जाएंगे, बहुत ही हेल्दी नाश्ता आपका बन के तैयार हो जाता है। और अगर आपको भी खाने बनाने में इंटरेस्ट है या फिर अलग-अलग तरीके के नाश्ते बनाना पसंद है, मिठाई बनाना पसंद है, अचार बनाना पसंद है, तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करके रखें, बिल्कुल फ्री है और हमेशा इसी तरह की आप रेसिपी देख सकते हैं। जब भी आपका मन हो इंटरेस्टिंग बनाने का तो आराम से मेरे चैनल को खोलें और जाके देखें। और अगर ये रेसिपी पसंद आ रही है तो एक लाइक जरूर कर दे। और ये देखिए अच्छी तरह से मैंने फोल्ड कर दिया है। सिंपल से रोटी और दाल को मैंने कैसे अलग तरीके से बनाया है जो बच्चे को भी काफ़ी पसंद आते हैं। अगर कभी आपने नहीं बनाया ना इस तरीके से तो एक बार ज़रूर बना के देखिए, बहुत ही tasty लगती है। और ये देखिए गोला मैंने कर दिया है और ये देखिए एक रोल मेरा तैयार हो चुका है। साइड से अच्छी तरह से आपको थोड़े से मोड़ देने पड़ेंगे और इसी तरह जितने भी रोटी है सभी को आपको इसी तरह तैयार कर लेने पड़ेंगे। तो एक मैंने तैयार हो चुका है और इसे आपको क्या करना है, स्टीम करना है। इसे भाप में आपको पकाना है, नहीं है तो कपड़े बाँध के भी पका सकते हैं। और इसके ऊपर मैंने लगाया है मेयोनीज़, ये देखिए मशरूम मेयोनीज़ थे, मेरा उसे लगा दिया है। बिल्कुल चटपटा बनाना आपके अपने हाथ में है, जैसा भी आपको टेस्ट अच्छा लगता है आराम से इसे डाल सकते हैं। धनिया पत्ती की चटनी है तो उससे बनाए, इमली की चटनी है तो उस भी डाल सकते हैं। आपको जो भी मर्जी है आराम से इसे पेस्ट में लगा सकते हैं। और नहीं है तो चने दाल से भी सिंपल बना सकते हैं, उसमें भी कोई टेस्ट की कमी नहीं होगी, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। तो ये उपाय आप ज़रूर करें और अच्छा सा हेल्दी नाश्ता बना के ज़रूर बच्चे को खिलाएँ। और ये देखिए एक दूसरा रोल भी मैंने तैयार कर लिया है। इसी तरह मैंने चारों रोलों को तैयार कर लिया है और इसे अच्छी तरह से मैंने भाप में 10 से 12 मिनट अच्छी तरह से उबले हुए पानी में आपको पका लेना है। और जैसे ही अच्छी तरह से ये पक जाएँगे, ये थोड़े से साइज़ में डबल हो जाएँगे, ये अच्छी तरह से फूल जाएँगे। तो समझ लीजिए हमारे नाश्ते अच्छी तरह से पक के तैयार हो चुके हैं और कच्चापन टेस्ट बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। और ये क्या करना है, थोड़े से आपको ठंडे होने देने हैं, उसके बाद आपको लेने हैं, नीचे निकाल देने हैं और एक चाकू लेने हैं। और चाकू से अगर आपको थोड़ा सा क्रिस्पी और मसालेदार पसंद है तो आपको छोटे-छोटे रोल में इसे कट करना है और अगर थोड़े से बड़े-बड़े साइज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन अगर कोशिश करें छोटे साइज़ में तो क्या हो जाएँगे, अच्छी तरह से मसाले चारों ओर कोटिंग होते हैं और ये बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। चाउमीन वगैरह तो आपने कई बार खाए होंगे, लेकिन इस तरीके से इस बार एक बार बना के देखिए, चाउमीन को भी आप पीछे छोड़ देंगे, इतनी ये tasty लगती है और ये हेल्दी तो है ही और पेट भी भरेगा, ऐसी ये खास बात है। तो ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से कट कर लिया है और कट करके मैंने सभी को अच्छी तरह से तैयार कर लिया है। अगर आपको हेल्दी नाश्ता खाना है या फिर आपको कम मसाले तेल में खाना है तो आप इसी तरह इसे खा सकते हैं, या फिर अगर आपको गर्मा गर्म सर्व करना है और मसाले और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट लाना है तो आप उसे, वो भी मैं तरीका बताने वाली हूँ। ये देखिए आप चाहे तो इसे कवर करके डब्बे में रख सकते हैं और जब भी बनाने का मन हो आराम से निकाल के बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने कितना कम तेल डाला है। उसके बाद आपको डालना है सरसों। सरसों को अच्छी तरह से आपको पकने देना है। अब पकने के बाद आपको डाल देने हैं इसमें हरी वाली या लाल वाली जो भी मिर्च है आप डाल सकते हैं। उसको अच्छी तरह से पकने के बाद तिल डाल देना है। तिल डालने के बाद प्याज डाल देना है। एक प्याज कट करके मैंने डाला है और हल्का सा मैंने नमक डाला है, क्योंकि पहले ही मैंने नमक डाले हुए हैं। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा मसाला और ऐड किया है, तो उसमें मैंने लिए हैं काली मिर्च का पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और धनिया पाउडर। घर के ही मसालों से ये बहुत ही tasty लगती है और अगर आपको लाल मिर्च थोड़ा सा ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, या बच्चों के लिए बना रहे हैं तो सिंपल भी बना सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ अगर ना भी हो तो भी ये मसाले में बिना बना सकते हैं, कम हो कोई भी बात नहीं है तो भी आप बना सकते हैं। और ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने डाल दिया है, जितने भी गेहूँ के आटे थे अच्छी तरह से मैंने जो रोल बनाए थे उसे अच्छी तरह से आपको कोट कर देना है। और इसे और भी tasty बनाने के लिए मैं डाल रही हूँ इसमें टोमेटो केचप, जिससे अच्छा सा चटपटा सा तीखा सा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिए, बिल्कुल ही अलग सा नाश्ता आपका बनके तैयार हो जाएगा। धनिया पत्ती है तो धनिया पत्ती डालिए, सोया सॉस है तो थोड़ा सा सोया सॉस भी डाल सकते हैं। और बिल्कुल ही चाइनीज़ डिश से कम नहीं लगने वाली है ये recipe और बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है। चाइनीज़ डिश तो हमेशा खाते होंगे और बच्चे भी खाते होंगे, लेकिन एक बार इस डिश को ज़रूर ट्राई करें।